नमस्ते दोस्तों, आज हम कम तेल में चने की दाल की बड़ी की सब्ज़ी बनाएँगे। यह झटपट बड़ी बनके तैयार हो जाती है और रसेदार सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमने चने की दाल को दो घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसको सिलबट्टे पर रख लेते हैं। अब मसाले थोड़े से डाल देते हैं, लहसुन, हरी मिर्च, लाल मिर्च, हींग, जीरा, थोड़ा सा कटा हुआ प्याज और थोड़ी सी धनिया। सारी चीज़ें अच्छे से पीस लेना है। इसको दरदरा ही पीसना है, बहुत महीन नहीं पीसना है। इसकी सब्ज़ी बनाने में बहुत ही आसान और झटपट बन के तैयार हो जाती है। टेस्टी इतनी लगती है कि आप रोज़ ही बनाना चाहेंगे। ये तुरंत की बड़ी बनाई सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। कम तेल में सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। दाल भी पिस चुकी है, सिलबट्टे की दाल पीसी बहुत ही टेस्टी लगती है। आप मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं। अब एक बाउल में निकाल लेना है दाल को। अब सिलबट्टे पे ही तीन टमाटर पीस लेना है। दोस्तों, आप मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं या फिर बिना पीसे ही छोटा छोटा करके डाल सकते हैं सब्ज़ी में, तब भी टेस्टी सब्ज़ी बनती है। इस तरह से छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेते हैं और सिलबट्टे पे पीस लेते हैं। सिलबट्टे पर का पीसा मसाला बहुत ही टेस्टी लगता है, सब्ज़ी और टेस्टी बन जाती है। अब टमाटर को इस तरह से पीस लेना है। इस तरह से बड़ी की सब्ज़ी बना के खाएँगे तो सोयाबीन की बड़ी भी भूल जाएँगे। ये झटपट बन के बड़ी तैयार हो जाती जो बहुत ही टेस्टी लगती हैं। अब एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब कढ़ाई में सरसों का तेल डाल देना है। सरसों के तेल में सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। अब थोड़ा सा जीरा डाल देना है। अब कटा हुआ प्याज प्याज को अच्छे से भून लेना है। अब मसाला निकाल लेते हैं। एक कटोरी में थोड़ी सी धनिया पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कस्तूरी मेथी, एक छोटी चम्मच नमक। अब पानी डाल के मसाले को फुला देते हैं। ऐसे करने से मसाले का टेस्ट बढ़ जाता है। प्याज भी लगभग भुन चुका है, थोड़ा सा और भून लेते हैं। अब मसाला डाल देते हैं। मसाले को भी अच्छे से भून लेना है। मसाला भुन चुका है, अब पिसे हुए टमाटर डाल देते हैं। मसाले के साथ में टमाटर को भी भून लेना है। अब पीसी वाली दाल ले लेते हैं, उसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेना है।
यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो कर देना है। अब बीच में इस तरह से कटोरी रख देना है, ऊपर से एक प्लेट रख देना है। अब प्लेट में छोटी छोटी बड़ियाँ बना लेना है। सारी बड़ियाँ इस तरह से बना लेते हैं। ये कम तेल में भाप में अच्छे से पक जाती हैं। इनको तेल में डीप फ्राई करने से बहुत ऑयली हो जाती हैं बड़ियाँ। इस तरह से पक भी जाएँगे और मसाला भी मेरा पक जाएगा। बड़ियों को चेक कर लेते हैं, चाकू से देख लेना है, चाकू में चिपक नहीं रहा, इसका मतलब पक चुकी हैं बढ़िया। अब कटोरी भी निकाल लेना है, मसाले को अच्छे से भून लेना है। मसाला लगभग भुन चुका है, बड़ियाँ भी पक चुकी थी। अब कटे हुए आलू डाल देते हैं। ये कच्चे ही आलू हैं, बॉयल नहीं है, इनको भी पका लेना है। अब दो गिलास पानी डाल देते हैं। थोड़ा सा रसा ज़्यादा ही किया है क्योंकि पानी बढ़िया सोख लेंगी। अब आलू को पक जाने देते हैं। इस तरह से बढ़िया निकाल लेना है। हमने प्लेट में तेल नहीं लगाया तब भी बढ़िया आसानी से निकल आ रही हैं, क्योंकि अच्छे से पक जाती हैं तो निकल आती हैं। अब बड़ियों को भी डाल देते हैं। एक बार चला देना है। अब फिर ढक देते हैं कढ़ाई को। सब्ज़ी पक के तैयार हो चुकी है, आलू भी अच्छे से पक चुके हैं। अब ऊपर से थोड़ा सा गरम मसाला डाल देना है और हरी धनिया पत्ती। ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी लगती है कि बच्चे भी और बड़ों को सबको पसंद आएगी। चावल के साथ तो बहुत ही अच्छी लगती है, रोटी के साथ भी अच्छी लगती है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये कम तेल में सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा दोस्तों, और अपने फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।